हालो एंड वेलकम टू टेली टॉकीज दोस्तो सुपस्टार सिंगर सीजन टू के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि पहली बार हेमा मालिनी, धर्मेंदर देयोल और उनकी बेटी इशा देयोल किसी रियालिटी शो में एक साथ नजर आएंगे जी हां तीनों पहुं गई क्या हुआ है चलिए हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में टेली टॉकीज की पर अगर नहीं किया है भी तक आपने चानल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं जी हां दोस्तो सूपस्टार सिंगर सीजन टू के मंच पर जब आई धर्मेंदर देयोल हेमा मालिनी और ईशा देयोल तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि कंटेस्टेंट्स ने सारे की सारे गाने गाई धर्मेंदर जी के और हेमा जी के यानि कि धरम पाजी और ड्रीम गल के गा गाना गाया कोई हसीना जब रूठ जाती है तो और भी हसीन हो जाती है ये गाना गाते हुए मनी ने मस्ती भी की और ऐसे में हेमा मालिनी मनी की गाईकी से काफी जादा प्रभावित हो गई और वो उठकर आई और मनी के साथ डांस करने लगी ऐसे में धरम पाजी हैरान है गए क्योंकि हेमा जी हर किसी के साथ इतनी जल्दी इतनी कमफरेबल नहीं होती है लेकिन मनी की गाई की ही इतनी कमाल की थी कि खुद को हेमा जी नहीं रोप पाई और वो डांस करने लगी जिसको देखकर धरम जी ने कहा कि भई मैं तो उठकर नहीं नाच सकता हूँ तुम्हारे साथ लेकिन हाँ इस शेतान बच्चे ने वो कर दिखाया जो मैं नहीं कर पाया वेल दोस्तों अब आप क्या कहेंगे इस बात पर हमें कमेंट्स में जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें